नमस्कार दोस्तों साइट ट्रेड टिप्स में आप सभी का सवागत है आज हम दो स्टॉक्स की बात करेंगे जो फ्यूचर में बहुत ही बहतरीन रिटरंस मनाकर हम लोगों को देगी तो पहला जो स्टॉक है उसमें नाम आ रहा है टाटा पावर कमपनी लिम्टेड करेंट प्राइस 395 रुपीज है यह सेर पूरे एनर्जी सेक्टर सोलर सेक्टर ग्रीन एनर्जी निवर एनर्जी और ग्रीन हाइड्रोजन सेक्टर में नमबर वन ब्रांड है यह स्टॉक अने वाले समय में रिनीवल एनर्जी सोलर एनर्जी ग्रीन पावर और ग्रीन हाइड्रोजन पावर यह स्टॉक इनका जो काम है यह रूप पॉन्ड एस सब चीजों को बना करके डिस्टुबीट करते हैं प्रोड्यूस करते हैं मनुफक्चर यह बहुत ही बड़ा प्रोज ones release इसमिला इन Sवी में लगा जाते हैं इनका पना क्या अटामोबाइल सेक्टर है अच्वत हम आपने हमों लीप्टे Task को अपने ही परोड्यक्ट में लगा लेती हैं जैसे अब इन में अपने बैटरी, तर्टामोटर्स में इन का आने वाले समय में, EV चार्जिंग पॉाइंट भी बनेंगी फूचर में इनके गालियों को देख सकते हैं, अभी कितना ज़्यादा इनका दिमांड है, मैं इनके फूचर देखते हैं बात कर आऊं। साथ ही में ये कमपनी इंडिया में ही नहीं बलकि वीदेशों में भी इनका पार्टनर्शीफ है जैसे अरब, इमिरेट्स, इरान, एरान, दुबाई इन सभी द्रसों से इनका पार्टनर्शीफ है अभी इनका मीटिंग भी चल लाई है और जैसे ये 500 मेगावार्ट का पोजे अभी नीज में आ रहा है कि डिविडेंड और बोनस कमपनी देगी कोई भी ब्रोकर हाउस नहीं है जो इस सेक्टर की बात करता हो ये स्टॉप मल्ति बेगर बनेगी जितना हो सके इस स्टॉप में अपना इन्वेस्मेंट करते रहिए फ्रेंज आपको मालूम होगा हमारे अभी बोलते थे टाटा ऐसी ब्रांड है जो कि अपने इन्वेस्टर को कभी भी घाटा नहीं दिया है तो ये बहुत ही बेतरीन कमपनी है इसको जरूर अपने पोर्टोलियों में साहिल करें अभी मार्केट क्रेक्शन में है प्राइस आप अपने डाउन होते रहेंगी जो भीकल है जितना फीचर से अगर दूसरे ब्रांड में जाएगा तो सिगारी का दाम भी ज्यादा है तो बहुत कुछ इन्होंने देश के लिए दिया है और इनका जो कमपनी है वो बहुत ही विश्वस्वस्णिया है और इनमें हमको जरूर इन्वेस्ट करना चाहिए और टाठा टाइटल यह दो ऐसे स्टॉक्स क्योने रकेश जिनकमंडी जीको मौसे शेल मार्केट का सांसा बनाए था टाठा टी और ठाठा टाइटथम तो श्ट्रोक बहूत ही अच्छी है दीरे दीरे इसमें आप अपना एनिलाइस करते रहे और अपने फाइनेनिसिल इड्वाइजर自न से भी कोंटेक्ट में रहे और इसके में ही इन्वेस्ट करते रहे》 नेक्स्ट इस्टोक का जो बात करेंगे वह बहुती बेतरीन स्टोक है फाइनेंस कंपनी से रेक्टेड है इंडियन रेल्पेइ फाइनेंस कारपोर्शन लिप्टेड आई रेक्ट अभी इस्टोक लगबग 30% डिसकाउंट के रेक्ट पर मिल लाई है यह स्टोक 25 डिपीस से चल खर 192 पर तक गई थी अभी यह स्टोक लगतार चल लाई है स्टोक जब चली थी तब विदिन 6 मंथ 200% से ज्यादा रिटर्स न दी थी यह सारी डाटा जो है आप देख सकते हैं जिसके किसी प्लेटफर्म का आप यूज करते हैं आप वहां पर चेक कर सकते हैं स्टोक फ जो मेना पहले ब्लाणिंग हुआ था वी दोसरों के साथ रिल्बे के पटरियों को भीछाने के लिए तो जितना भी फंडरेज करेंगी उसमें आई रेप्सी करेंगी फिंचन अच्छा अगर मुनाफ़ा कमाना है तो ऐसे स्टोक को ज़रूर अपने वास लिस्ट में सामीर किजिए आई रेप्सी में अभी न्यू इंट्री मत किजिए हां अगर आपके पास पहले से इसका स्टोक है तो एवरेज कर सकते हैं जैसे ही एं स्टोक 152 से 158 रुपीज के उपर जाएगा तो फिर से बेहतरील मुनाफ़ा करमा कर देगी और अभी इसका लूर सपोर्ट ज सकते हैं थोड़ा सा और क्रेक्शन आ जाए जैसे ही अगर आपके पास स्टोक है तो आप इसमें बिल्कुल डरने की बात नहीं है अपने स्टोक को बिल्कुल ही अराम से पर्फोलियो में रखिए लॉस में बेचने की कोई जड़त नहीं है इतने भी बुरी नहीं है कि आप आपको लॉस में बेच कर नहीं करना है आप जिस भी कंडिशन में हो अगर आपको फायदा तब भी बने रहे है अगर लॉस में चल लाए तब भी कोई ड़ने की बात नहीं है यह बहुत ही अच्छी कंपनी है फ्रेंस यह वीडियो अगर आप लोग को अच्छी लगए तो दिल से लाइक करें आपको लाइक करने से मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंस में वीडियो को ज्यादा स्यादा सेयर करें थैंक यू